इसी तरह जून के महने में दो केरेबियाई देश सुरिनाम और सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस ने अपने इंडियन हेरिटेज को पूरे जोस और उत्सा के साथ सेलिब्रेट किया। सुरिनाम में हिंदुस्तानी समुदाय हर साल पांच जून को इंडियन एराइवल डे और प्रवासी दीन के रुप में मनाता है। यहां तो हिंदी के साथ ही बोजपूरी भी खूब बोली जाती है। सेंट विंसेंट एंड ग्रिनाडिस में रहने वाले हमारे भारतिय मुल्क के भाई बहनों के संक्या भी करीब 6,000 है। उन सब को अपनी विरासत पर बहुत गर्व है। एक जून को इन सब ने इंडियन एराइवल डे को जिस दुमदाम से मनाया। उससे उनकी ये भावना साब जरकती है। दुनिया भर में भारतिय विरासत और संस्कृति का जब ऐसा विस्तार दिखता है तो हर भारतिय को गर्व होता है। साथियों इस महिने पुरी दुनिया ने दसवे योग दिवस को भरपूर उत्सा और उमंग के साथ मनाया है। मैं भी जम्मु कश्मीर के स्रीनगर में आयोजीत योग कायरकम में शामिल हुआ था। कश्मीर में युवाओं के साथ साथ बहनों बेटियों ने भी योग दिवस में बढ़ चटकर के हिस्सा लिया। जैसे जैसे योग दिवस का आयोजन आगे बढ़ रहा है नए नए रेकॉर्ड्स बन रहे हैं। दुनिया भर में योग दिवस ने कई शांदार उपलब्दियां हासिल की है। साउदी अरब में पहली बार एक महिला अल हनौप साथ जी ने कॉमन योगा प्रोटोकल को लीड किया। ये पहली बार है जब किसी साउदी महिला ने किसी में योगा सेशन को इंस्ठक किया हो। इजिप में इस बार योग दिवस पर एक फोटो कंपुटिशन का आयोजन किया गया। निल नदी के किनारे रेड सी के बिचेच पर और पिरामिडों के सामने योग करते लाखों लोगों की तस्वीरें भहुत लोगप्रिय हुई। अपने मार्बल बुद्धा स्टेचू के लिए प्रसिद्ध म्यामार का मारा विजरा पैगोडा कॉम्प्लेक्स दुनिया में मशूर है। यहां भी 21 जुन को शांदार योगा सेशन का आयोजन हुआ। बहरीन में दिव्यांग बच्चों के लिए एक स्पेशल कैम्प का आयोजन किया गया। स्री लंका में विनेशको हेरिटेज साइट के लिए मशूर गॉल्फ फॉर्ट में एक यादगार योगा सेशन हुआ। अमेरिका के नियॉर्क में आपजरवशन डेक पर भी लोगों ने योग किया। मार्सल आइलेंड पर भी पहली बार बड़े स्तर पर हुए योग के कारकम में यहां के राष्टपती जी ने भी हिस्सा लिया। भुटान के थिम्पू में भी एक बड़ा योग दिवस का कारकम हुआ जिसमें मेरे मित्र प्रधानमंत्री टौप के भी शामूल हुए। यानि दुनिया के कौने कौने में योग करते लोगों के विहंगम द्रश्य हम सब ने देखे। मैं योग दिवस में हिस्सा लेने वाले सभी साथ्यों का रदय से आभार व्यक्त करता हूँ। मेरा आपसे एक पुराना आगरभी रहा है। हमें योग को केवल एक दिन का अभ्यास नहीं बनाना है। आप नियमित रुप से योग करें। इससे आप अपने जीवन में सकारात्मक बदलाओं को जुरूर महसूस करेंगे। जादी आपणों को आमों वीडियोटी भल ले गिला। तेवे आमों चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्रेब करें कुछ जो मैं भी भूलनतु नहीं। झाल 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 झाल